अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टॉप टेन Pakistan और मैं हूँ सईदा इरम। नाज़रीन, बात करें टॉप टेन की तो आजकल हमारे यहाँ हमारी पूरी youth में जो सबसे बड़ा टॉप ट्रेंड है वो है मुख्तलिफ apps, mobile phone. Mobile phone एक एडिक्शन की सूरत में हमारे youth में, हमारे बच्चों में आ रहा है। आ, कुछ लोग इसको बेनिफिशियल कहते हैं, इसके पॉजिटिव पॉइंट्स को लेकर सामने आते हैं जिसमें इंफॉर्मेशन शेयरिंग और नॉलेज जो हमारी है एक ग्लोबल वर्ल्ड जिसको हम कहते हैं उसके हवाले से इसको बहुत अहमियत देते हैं। लेकिन दूसरी तरफ बहुत सारे ऐप्स, बहुत सारी ऑनलाइन गेमिंग्स ऐसी भी हैं जिसको हेल्थ, एजुकेशन और मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू से डेंजरस भी माना जाता है। आज के प्रोग्राम में हमारा मौजू यही है कि ये Online gaming, ये मुख्तलिफ ऐप्स का इस्तेमाल हमारी नौजवान नस्ल में किस तरीके से फ़रोग़ पा रहा है, कितने फ़वाइद हैं, किस तरीके से इसको बेनिफिट किया जा सकता है और कितने इसके मुज़िर असरात हैं जो कि हमारी youth पर, उनकी एजुकेशन पर, उनकी हेल्थ के हवाले से मुरत्तब हो रहे हैं। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं किंज़ा रज़ा, कि tiktok star हैं, ऐप को यूज़ करती हैं, बहुत टाइम स्पेंड करती हैं अपना tiktok के हवाले से। और उसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं इज़ा ज़ाहिद, मेडिकल के स्टूडेंट हैं और अच्छे ग्रेड्स लेती हैं, बड़े पढ़ाई में बहुत अच्छी हैं। तो दोनों से, चूँकि दोनों स्टूडेंट्स हैं, किंज़ा रज़ा भी स्टूडेंट हैं, तो जानना ये चाहेंगे कि हमारे youth में ये ऐप्स कितनी ज़्यादा मकबूल हैं, इनकी मकबूलियत की वजह क्या है और क्या ये उनकी स्टूडेंट लाइफ पे, अपनी घरेलू लाइफ पे और किसी न किसी हद तक उनकी स्टडीज़ को ये इफ़ेक्ट कर रहे हैं या नहीं। Welcome to the program both of you.
Thank you.
Kinza, बात का आगाज़ करेंगे हम आपसे। आप TikTok बनाती हैं, ऐप को इस्तेमाल करती हैं, तो हमें ये बताएं कि कब से यूज़ कर रही हैं और इसको यूज़ करने का इतना शौक़ कैसे हुआ?
इसको तो मैं TikTok नहीं, TikTok से पहले डब स्मैश था, तब से मैं यूज़ कर रही हूँ। ये TikTok पहले तो मेरा खाली शौक़ था, मतलब फ्रेंड्स की गैदरिंग होगी तो हम लोगों ने बना लिया, लेकिन उसके बाद करते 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 मुझे TikTok से सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि बाकियों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिले, देखने को आए हैं। जैसे कि मैं इसमें ये देख सकती हूँ कि TikTok में ना डिफरेंट किस्म के टैलेंट्स हैं, लाइक सिंगिंग है, कोई मतलब डांसिंग कर रहा है, कोई मेकअप ट्यूटोरियल्स कर रहा है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ ना टैलेंट्स हमारे पास ना TikTok में हैं। तो TikTok ऐप मुझे अपने लिए नहीं बाकी यंग जनरेशन के जनरेशन के लिए भी बहुत अच्छी लगती है।
देखिए, अभी आपने बात किया कि मुख्तलिफ तरह के टैलेंट्स हमारे सामने आ रहे हैं, लेकिन उसमें तो अगर आप सिंगिंग की बात करते हैं तो मोस्टली उसमें जो है वो लिपसिंग है। अगर आप एक्टिंग की भी बात कर रहे हैं तो ज़्यादातर उसमें डबिंग्स हैं। तो एक्चुअल टैलेंट तो कहीं पे भी नहीं है। क्या डबिंग या लिपसिंग आपके नज़दीक एक आर्ट है?
या it kind of, लेकिन ना इसमें पहले ये था कि आप सिर्फ फिफ्टीन मिनट्स की ना खाली डबिंग कर लेते हो या खाली अपने लिपसिंग कर लेते हो, लेकिन अब जो है वो वन मिनट का है कि उसमें आप ना साउंड ऑफ करके अपना ख़ुद भी बना सकते हो। तो लोगों ने काफ़ी ज़्यादा उन्हें बनाया हुआ है कि वो लोग खुद से अपनी मतलब सिंगिंग करते हैं और ख़ुद से सॉन्ग्स ऐड करते हैं उसमें डिफरेंट डिफरेंट तरह के उनके स्लो मोज होते हैं और मतलब बहुत पहले तो ये था ना कि लोगों में इतनी अवेयरनेस नहीं थी, अब लोगों में आ गई है। पहले डब स्मैश था, अब TikTok है, TikTok बैन हो गया लेकिन इसके बाद भी अभी भी ये लोग यूज़ कर रहे हैं, ऐप यूज़ कर रहे हैं, लाइक ऐप। उसके अलावा ये है कि TikTok अभी भी वीपीएन में ना चल रही है।
अच्छा, कितना टाइम रोज़ का गुज़ारती हैं आप या अपना अगर हम वीकली बात करें तो कितना टाइम आपका स्पेंड होता है?
टाइम की बात करें, वैसे पहले तो कोरोना था तो उसकी वजह से तो ना काफ़ी ज़्यादा टाइम पहले देखने में लगता था। जब हम देखते थे तो अंदर शौक़ पैदा होता था, फिर हम बनाते थे। कोरोना मुकम्मल तौर पर ख़त्म तो नहीं हुआ, लेकिन अब ये होता है कि अब यूनिवर्सिटी में जाना होता है, अब थोड़ा टाइम इधर उधर देते हैं, लेकिन अब मेरा ये होता है कि वीक में मैं ना फाइव टू सिक्स टिकटॉक्स बना लेती हूँ।
गुड। चलें जी, आपके साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। इज़ा, बात करेंगे अगर हम TikTok की तो सबसे पहले तो आप ये बताएँ, आपने भी कभी ये ऐप यूज़ की है, कभी TikTok या इस किस्म की चीज़ों में इंटरेस्ट लिया?
अ, नहीं, कोई बेसिकली तो मैंने नहीं लिया, लेकिन कुछ कभी-कभार ऐसा होता था कि फ्रेंड्स ने बोल दिया, अच्छा मुझे लगा कि इसका पसंद आया TikTok तो चलो मैं देख लेती हूँ TikTok में क्या है ऐसा। ये नहीं कि बिल्कुल ही उसमें नेगेटिविटी है, पॉजिटिव चीज़ें भी हैं। जैसे मैंने देखा कि कुछ लोगों ने वीडियोस रेसिपीज़ लगाई हुई फिफ्टीन टू टेन मिनट्स की, मेकअप ट्यूटोरियल्स लगाए हुए हैं, इसके अलावा कुछ डांसिंग वगैरह, सिंगिंग वगैरह, तो सही था मतलब, लेकिन बस वेस्टेज ऑफ टाइम है।
कभी खुद बनाने की कोशिश की है?
<laughs> मुझसे नहीं बनता।
अच्छा, ये बताएँ कि आप तो चूँकि मेडिकल की भी स्टूडेंट हैं, बड़ी सीरियस स्टडीज़ होती हैं, टाइम टेकिंग स्टडीज़ होती हैं, आ, लेकिन आपके साथ ही और स्टूडेंट्स होंगे जो यकीनन ये apps यूज़ करते हुए होंगे।
जी जी।
क्या आपको लगता है कि ये तमाम तर apps, चाहे वो गेमिंग apps हैं, PUBG आजकल बहुत ज़्यादा जो है वो हमारे यहाँ ट्रेंड में है, ये स्टूडेंट की स्टूडेंट लाइफ को किस तरीके से मुतासिर कर रहे हैं?
आई थिंक तो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट है, क्योंकि मेरी फ्रेंड है अपनी जो मेडिकल में है, लेकिन वो भी TikTok यूज़ करती है बहुत ज़्यादा। मतलब उसको यही होता है हर वक्त कॉलेज में कि मैं कोई ना कोई कैप्चर कर लूँ वीडियो और बस TikTok बना लूँ। तो लेकिन उसमें ये आपके इफ़ेक्ट्स हैं कि एक तो हम वीडियो स्क्रॉल कर कर के वो हमारे पता ही नहीं चलता, थ्री टू फोर आवर्स तो ऐसे ही वेस्ट हो जाते हैं। फिर हमारे स्टडीज़ में इसमें काफ़ी इस तरह मुतासर हो रहा है कि जिस तरह अगर हम देखें कि अगर पढ़ रहे हैं जी, अच्छा कोई वीडियो आ गई, क्योंकि सारी पता है नोटिफिकेशन आते रहते हैं, तो वो बार बार उसको चेक करना, फिर बनाने की कोशिश करना, लोगों में मतलब इस तरह ना कंपटीशन आ गया कि उससे ज़्यादा अच्छा बनाना है, बेटर करना है, ये चीज़ सारी आ गई है।
से PUBG वगैरह अगर हम देखते हैं तो बॉयज़ में बहुत ज़्यादा जो है वो ये ऑनलाइन गेमिंग्स जो हैं वो हो गई हैं और अब हमने ये भी कुछ सुनने में आया है, because I don't use these apps तो मुझे उसके बारे में श्योर तो नहीं है क्योंकि उसमें अब कुछ पैसे भी इन्वॉल्व होना शुरू हो गए हैं, बच्चों पे साइकोलॉजिकली कहीं ना कहीं ये गेमिंग्स जो हैं वो इफ़ेक्ट कर रही हैं। आप medical student हैं, हेल्थ वाइज भी चीज़ों को देखती हैं, तो ये जो ऑनलाइन गेमिंग्स हैं ये मेंटल हेल्थ को कैसे डिस्टर्ब करती हैं?
मेंटल हेल्थ को मेरे ख्याल से इस तरह करिए कि आपके सबसे पहले तो आई साइट आपकी वीक हो रही है, आइज़ इन्फेक्शन हो रहे हैं, इसके अलावा आपके पोस्चर में बहुत इफेक्ट आ रहे हैं, मतलब लॉर्डोसिस हो रहे हैं, स्कोलियोसिस हो रहे हैं, मतलब एक ही जगह आप बैठे रहेंगे तो ऑब्वियसली आपकी जो स्पाइन जो है वो वो टर्न करेगी या कर्व करेगी। तो ये पोस्चर का बहुत ज़्यादा इशू आ रहा है, आई साइट है, इसके अलावा आपकी मेंटल रिटार्डनेस हो रही है, मतलब आपके हेल्थ में इश्यूज़ आ रहे हैं, और इसके अलावा साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स तो ऑब्वियसली फिर पड़ते ही हैं इस वजह से।
सही। अच्छा किंजा, आप आ, ये बताइए कि अब जब ऐप बंद हुई इसके ख़िलाफ़ रिएक्शन भी हमारे सामने आया है, ऑल दो के दूसरी ऐप्स पे शिफ्ट हो गए हैं, लेकिन आपको लगता है कि ये कहीं ना कहीं फ्रूटफुल हैं? आपकी लाइफ को में इन्होंने कभी कोई चेंज क्रिएट किया है? आपने अपनी ज़ात में कोई चेंज महसूस किया है कभी?
TikTok से बहुत, मैं आपको बताती हूँ कि TikTok से पहले तो ये होता था कि ना हम यंगस्टर्स News देखते भी नहीं हैं, तो TikTok आने के बाद ना मुझे पर्सनली मुझे ख़ुद फोर्टी परसेंट इन्फॉर्मेशन के मुल्क में ये हो रहा है, आज इसने इसको ये किया, आज इसकी लड़ाई हुई और आज इस इमरान खान ने ये बोल दिया, ये सब कुछ मुझे TikTok से मिलता था। एक तो मुझे उनकी ये इन्फॉर्मेशन मतलब TikTok से मिल जाती थी। दूसरा ये होता था कि जब मैं देखती थी कि हमारे मुल्क के यंगस्टर्स वो कोई मतलब डिफरेंट स्टेप के डांस कर रहे हैं और मुझे तो उनके नाम भी नहीं आते किस तरह के कर रहे हैं और सिंगिंग कर रहे हैं, मतलब ये जो टैलेंट Pakistan में, ये Pakistan में TikTok में था ना, ये हम बंदों ने, हम यंगस्टर्स ने ख़ुद अंदर अपने किया है। क्यों क्योंकि अगर आप देख लें कि इंडिया में देख लें या कहीं और देख लें तो उनके लिए बचपन से अकेडमीज़ होती थी जिसमें वो डांस करते थे, सीखते हैं, रिदम सीखते हैं। लेकिन हमारे Pakistan में ये नेचुरली अंदर ही सब कुछ हुआ हुआ है और एक प्लेटफॉर्म था जिसमें लोग डिफरेंट किस्म के अपने टैलेंट शो कर रहे थे, अपना टाइम कर रहे थे और most of the important thing कि लोग उसमें अर्न भी कर रहे थे, ठीक है, अर्न भी कर रहे थे, जिसकी वजह से ना मुझे मुझे मैं बहुत डिसअपॉइंट हुई कि ये एकदम से बैन होगी। अब जिस तरह हमारे मुल्क का एक मज़दूर है, वो सुबह आता है, वो सुबह अपने घर से निकलता है, अपना सामान उठाता है, लाइक बेलचा या जो जो है, वो एक रोड के किनारे बैठा होता है, सुबह से लेकर शाम तक वो धूप में बैठा होता है, वो बस इस इंतज़ार में होता है कि कोई आए उससे मज़दूरी करवाए ताकि वो अपने बच्चों का दो वक्त का मतलब पेट पाल सके अपने बच्चों के लिए। लेकिन TikTok के बैन होने से या PUBG के बैन होने से या अनबैन होने से उसका क्या फ़ायदा है?
लेकिन देखें आ, हमने अपने आने वाली नस्लों को भी वही मज़दूर वही आ, शायद वो मज़दूर वहाँ पे इसलिए बैठा है कि उसने अपने टाइम पे एजुकेशन हासिल नहीं की है, उसने अपने टाइम पे जो है वो अपना टाइम किसी ऐसी एक्टिविटी में कोई हुनर सीखने में नहीं किया और आज जो है वो अनएजुकेटेड है और इसीलिए वो अनएजुकेटेड लेबर में भी है और हमारे मुल्क में पॉवर्टी की, अनएम्प्लॉयमेंट की एक बड़ी वजह यही है। तो क्या आपको ये नहीं लगता कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो अच्छे स्टूडेंट्स थे और वो अपने एक बहुत बड़ा टाइम जो है वो यहाँ स्पेंड करके वो भी इसी अनएम्प्लॉयमेंट के सफ़र पे जा रहे हैं? क्योंकि जैसे आपने अगर पॉइंट ऑफ व्यू रखा है कि PUBG या TikTok बैन होने से उन्हें रोटी नहीं मिली, तो दूसरी तरफ PUBG या TikTok होने से उन्हें रोटी मिली भी तो नहीं, तो आप क्या कहना चाहेंगी?
या आपका पॉइंट ना वैलिड है, लेकिन एक बात है कि जब उनका दौर था तब टेक्नोलॉजी इतनी नहीं थी। इवन कि अभी तक पेरेंट्स समझते हैं कि सिर्फ डॉक्टर और इंजीनियर ही है, वो बाकी किसी शोबे को, बाकी किसी प्रोफेशन को मानते नहीं है। लाइक कोई अगर एक्टिंग कर रहा है वो उसको इतना नहीं मानते, तब तक नहीं मानते जब तक बंदा एक बड़ा कोई स्टार, कोई उसका नाम ना हो जाए। तो पहले तो ये होता था कि आप लोग या तो डॉक्टर बन जाओ या तो इंजीनियर बन जाओ, लेकिन अब ये होता है कि अल्लाह ताला ने इंसानों के अंदर जो हुनर डाला है, लाइक मतलब उभारा है, मतलब जो उनको नवाजा है जिस हुनर से, उससे ये होता है कि लोग उसके ज़रिए कमाने की कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा किंसा, आपसे एक और बात जानना चाहेंगे, इज़ा के साथ थोड़ी सी गुफ्तगू उसके बाद थोड़ी डिटेल से आएगी। आ, आ, आपका पॉइंट ऑफ व्यू ये लेना चाहेंगे कि हमारी चूँकि हम एक पाकिस्तानी और इस्लामी मुआशरे में हैं तो हमारी कुछ अपनी एक सेट लाइंस भी तो हैं, हमारी इकदार भी तो हैं, जो शायद आपने इंडिया की मिसाल दी कि वहाँ पे डांस अकेडमीज़ हैं, वहाँ सिंगिंग अकेडमीज़ हैं, लेकिन अगर हम अपने एक मुआशरती ढांचे की तरफ आएँ तो वो हमें इस चीज़ की इजाज़त शायद नहीं देता है और वो हमारे मज़हब में भी है। तो आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं ये चीज़ें हमारी इकदार के साथ और हमारी जो मुआशरत और मज़हब है उसके साथ क्लैश कर रही हैं?
अब ये तो आप पे डिपेंड करता है कि आप किस ट्रैक पे जा रहे हैं, because life is all about individual choices. अब आपकी मर्ज़ी है आप किस तरफ जा रहे हैं। अब मैं आपको आ, मैं आपको बताना चाहूँ कि TikTok में जब से मैं यूज़ कर रही हूँ मुझे ऐसा कोई इनअप्रोप्रिएट कंटेंट नज़र नहीं आया।
सही। जी जी जी
क्यों नहीं नज़र आया? काफ़ी ज़्यादा उनको और भी नहीं नज़र आया, सिर्फ इसलिए नहीं नज़र आया क्योंकि हमने उस चीज़ को फॉलो नहीं किया, हमने उस चीज़ को लाइक कमेंट शेयर नहीं किया।
सही।
सिर्फ
अच्छा इज़ा, आपसे जानना चाहेंगे, बात हमने की है अभी वैल्यूज़ के हवाले से, हमारे रिलीजन, हमारे society के कुछ नॉर्म्स हैं, कुछ हदूद हैं जिनका हम लोग हमेशा ख्याल रखते हैं। आपको लगता है कि TikTok उन पे पूरा उतरती है और क्या ये हमारी youth को एक सही डायरेक्शन में लेकर जा रही है?
आई थिंक कि जिस कंट्री में हम रह रहे हैं यहाँ पे तो आजकल सारा ज़माना youth का है, तो uh, और जो एरा है वो digitalisation का है, तो हम अब बच्चों को निकाल तो नहीं सकते कि आप जो है वो games ना खेलो या TikTok यूज़ ना करो ये वो। लेकिन अगर हम TikTok की बात करते हैं तो यहाँ देखा जाए तो Islamic Republic State of Pakistan भी इस चीज़ को नहीं करती कि जो हमारे पास चीप कंटेंट है, इनअप्रोप्रिएट कंटेंट्स हैं, वो सारे जो हैं वो हमारे TikTok में दिखाई देते हैं। ये नहीं मैंने कहा, इन्होंने बिल्कुल पॉइंट सही कहा है कि पॉजिटिव चीज़ें भी हैं, नेगेटिव भी हैं, लेकिन आप अगर देखें तो उसमें लोग कुछ ऐसे हैं जो फॉलो कर रहे हैं नेगेटिव चीज़ों को, और इसी वजह से जो है वो आज हमारा TikTok बैन हुआ है। वरना तो अगर आप देखें तो जो बैन करना है वो एक सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि आप देखें YouTube पे भी आप वो देख सकते हैं, Facebook पे भी, या कहीं भी आप वो चीज़ें देख सकते हैं। या आप मेरे ख्याल से ये पेरेंट्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इसमें कि आप स्टूडेंट्स पे, अपने बच्चों पे, सब पे जो है वो नज़र रखें कि वो किस चीज़ का देख रहे हैं। अगर आप TikTok बिल्कुल सही तरीके से यूज़ कर रहे हो, फॉर एग्जांपल आप वीडियोज़ अगर सिर्फ फ़न के लिए बना रहे हो फॉर वन आवर, या अगर आप सिर्फ हेल्दी फूड वगैरह देख रहे हो, स्टाइल वगैरह देख रहे हो, तो उसके लिए ठीक है, लेकिन आप उनको फॉलो ही ना करो जो लोग किस तरह के चीप कंटेंट दे रहे हैं।
इज़ा, यहाँ पे एक बात ज़रूर करना चाहेंगे और हम आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि आप भी social media को इस्तेमाल करती हैं। बाज़ दफ़ा हमारे सामने कंटेंट हमारी चॉइस का नहीं आता है। आप एक ऐप ओपन करते हैं, उसमें रैंडम कुछ चीज़ें चल रही होती हैं। हमारे मुल्क में बहुत बड़ी तादाद अनएजुकेटेड लोगों की है, हमारे मुल्क में बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है जो कि शायद social media को उतना अच्छा नहीं जानते हैं, और फिर बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद है जो ये देख रही है, हु डू नॉट नो कि कौन सा अच्छा कंटेंट है, कौन सा बुरा कंटेंट है। तो ये कैसे हम लोग करेंगे कि एक अगर आठ साल के बच्चे के हाथ में mobile है तो वो सिर्फ अच्छा कंटेंट देख रहा है या वो बुरा कंटेंट देख रहा है, मींस ओवरऑल उसके सामने सब कुछ है, तो इसको आप कैसे देखती हैं?
बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं कि हम अगर हम YouTube खोलें या वैसे ही TikTok में भी अक्सर ऐसा होता है जिनको हमने फॉलो नहीं किया होता वो हमारे पास आगे एड्स आ जाते हैं। तो वही मैंने बात की कि आप चीप कंटेंट को जो है वो ब्लॉक कर दें या फिर आप उनको बैन करें इंस्टेड कि आप पूरी चीज़ को, क्योंकि आप जिस चीज़ से बच्चों को रोकेंगे उन्होंने उसी तरफ जाना है, ये जिस चीज़ से आप रोकेंगे। तो आई थिंक कि जो स्कूल्स में टीचर्स हैं और जो अकेडमीज़ में टीचर्स हैं और पेरेंट्स वगैरह, वो सारे मिलके इसमें प्ले इम्पोर्टेंट रोल प्ले करें कि आप जो है वो उनको देखें कि वो क्या चीज़ यूज़ कर रहे हैं, किस किस्म की यूज़ कर रहे हैं, तो ये इससे society काफ़ी बच सकती है।
नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी है प्रोग्राम में। अभी वक्त हुआ जाता है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, बात कर रहे हैं आज हम एक बड़े दिलचस्प मौजू पे। आज हम बात कर रहे हैं TikTok और जितने भी हमारे आ, social media apps हैं उनके हवाले से किस तरीके से वो मुतासर कर रहे हैं। और आ, यकीन करें कि मुझे गुफ्तगू बड़ी हद तक दिलचस्प लगी है कि हमारी youth उसको किस तरीके से देख रही है और वो क्यों इसकी तरफ अट्रैक्ट हो रही है। ये एक बड़ा क्वेश्चन मार्क भी है और इसके हवाले से जो एम्बिग्विटीज़ हैं वो कौन क्लियर करेगा, जिस हवाले से जो मुख्तलिफ हम इसके यूजेज़ और मिस यूजेज़ हैं उसको कौन देखेगा, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, इसको हमें लाजमन देखना होगा। गुफ्तगू का सिलसिला जारी करते हैं। इज़ा, जैसे अभी इन लोगों ने, ने किंज़ा ने हमारे सामने एक पॉइंट रखा था कि जी TikTok अगर बंद हो गई है तो इससे एक मज़दूर को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, या TikTok इन्होंने इंडिया की मिसाल दी है कि वहाँ पे जो है वो अकेडमीज़ मौजूद हैं जो डांस और इन तमाम तर चीज़ों की करती हैं।
आपको लगता है कि TikTok किसी भी हवाले से एक हेल्दी एक्टिविटी है हमारी youth के लिए, जो स्पेशली देखिए अगर आप पाँच घंटे या तीन घंटे आप एक TikTok पे गुजार रहे हैं, आप अगर फ्रेश थे आपने अपना वो टाइम वहाँ गुजार दिया, वो जो आप किसी फ़िज़िकल एक्टिविटी में तो गुजार सकते हैं। आप medical student हैं, आप हमें ये बताएं कि वो जो फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ को हमारी youth ने छोड़ा है और वो जो ये इस इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों की तरफ आ गई हैं, कैसे ये हमारी youth के फ़िज़िकल एंड मेंटल हेल्थ को मुतासर कर रही है?
आई थिंक कि सबसे मेन इम्पोर्टेंट रोल जो था वो था स्कूल्स का, कि मैंने मतलब पहले देखा स्कूल्स में हमारे एक प्रॉपर games पीरियड होता था, टीचर्स हमें सिखाती थी, हमें मतलब लेकिन हमें बहुत शौक़ होता था कि भाई हम games खेलेंगे ये वो। तो आजकल मैंने देखा है कि मतलब अभी तो कोरोना था तो उससे पहले भी मैंने देखा है कि मतलब कोई games टीचर्स प्रॉपर नहीं है, बस जिन स्टूडेंट्स ने games में पार्टिसिपेट करना है सिर्फ उनको अलाउ था और बाकी स्टूडेंट्स को आप अलाउ ही नहीं करते। तो इसमें इसी वजह से फिर बच्चों को जब आप उधर स्कूल में ही जो है हेल्दी नहीं दे रहे फिज़िकल एक्टिविटीज़ या तो ज़ाहिर बात है उन्होंने किसी ना किसी जगह पे तो जाना है। और फिर पेरेंट्स भी घर में मैंने देखा है बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन करते हैं कि बच्चों ने बाहर नहीं निकलना, छोटे बच्चे हैं, हालात ख़राब हैं, तो आप बाहर मतलब खेलते हैं ना कि स्ट्रीट्स में फ़ुटबॉल खेल लें ये वो, तो काफ़ी पेरेंट्स उनको मना कर रहे होते हैं कि नहीं, तो फिर बच्चों ने अंदर लैपटॉप्स, मोबाइल्स और इन्हीं चीज़ों को पकड़ना है। और फिर जब वो पकड़ते हैं तो बेशक पेरेंट्स कहते रह जाएँ, कहते रहते हैं कि आप स्टॉप कर दें, नहीं करें ये वो, तो वो नहीं सुनते। और मेरे ख्याल से जो बच्चे हैं वो पेरेंट्स को ही देखते हैं, जब पेरेंट्स ही mobile में लगे होंगे और mobile के साथ ही करेंगे तो ऑब्वियसली उन्होंने वही फॉलो करना है।
बिल्कुल। अच्छा किंसा, आप हमें थोड़ा सा ये बताएं कि जब आप ऐप यूज़ करती हैं, आप स्टूडेंट भी हैं, डेफिनेटली आपने अपनी स्टडीज़ को भी टाइम देना होगा। अ, अब जब से आप ये apps यूज़ कर रहे हैं और इससे पहले आपको लगता है कि आपकी स्टडीज़ इफ़ेक्ट हुई हैं? क्योंकि डेफ़िनेटली आप अगर दिन में कुछ टाइम भी, एक घंटा भी अगर आप इसके ऊपर लगा रहे हैं, आप अपनी आंखें थका रहे हैं, आप अपना दिमाग थका रहे हैं, आप अपनी फ़िज़िकली भी अगर एक जगह बैठे हुए हैं तो वो तो क्या ये किसी तरीके से आपको मुतासिर कर रहा है?
अ, मैं अगर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूँ तो मुझे ना ये किसी तरह नहीं लग रहा, मतलब इस तरह कि अगर मैं दो घंटे स्टडी के लिए बैठी हूँ या थ्री आवर्स बैठी हूँ मैं स्टडी के लिए, तो ऐसा नहीं हो सकता कि मैं फाइव आवर्स स्टिल स्टडी करूँ फिर वो करूँ। तो मैं उठती हूँ, मुझे TikTok बनाने में बहुत कम टाइम लगता है, तो मैं उठती हूँ, अगर मैं पढ़ भी रही हूँ उसमें दरमियान में ब्रेक ले लेती हूँ और बस लगाया कैमरा और बस बना ली। इससे क्या होता है कि मैं थोड़ा सा फ़्रेश हो जाती हूँ, क्योंकि अब मैं बाहर खेलने तो जा नहीं सकती, इवन बाहर छोटे बच्चे भी नहीं अब खेलने जा सकते, अब सबको ही पता है कि क्या हालात हैं। तो वो लोग उसको बजाय, क्योंकि अब तो स्कूल भी नहीं था, तो वो लोग घर में ही अपनी थोड़ी सी एंटरटेनमेंट कर लेते हैं, थोड़ा सा खुश हो जाते हैं। तो I don't think so.
Online gaming पे चूँकि हम लोग ओवरऑल Online gaming पे बात कर रहे हैं, हम ऐप्स पे बात कर रहे हैं, हम लोगों ने ये भी देखा है कि पिछले कुछ अरसे में कुछ बड़ी खौफनाक games भी हमारे सामने आई हैं जो कि हमें बहुत मैसिव लेवल के ऊपर किलिंग्स तक भी आई हैं कि हम ये देखते हैं कि एक गेम को देखते हुए एक बच्चा जो है वो किसी मस्जिद में जा रहा है और वो उसको Facebook पे LIVE करके और वो एक थ्रिल, उसके लिए वो एक थ्रिल है, ठीक है। PUBG है तो उसमें अगर बच्चे खेल रहे हैं तो साथ में वो एक आपने अक्सर देखा होगा कि वो अनकॉन्शियसली शाउट कर रहे हैं, वो वो उसको अपने आप में फिजिकली फील कर, आपको नहीं लगता कि ये कहीं ना कहीं डेंजरस लेवल पे जा रही हैं चीज़ें?
बिल्कुल है। एक्सेस यूज़ ऑफ मतलब एवरीथिंग जो कि आप एक्सेस यूज़ करें वो तो हर चीज़ ही डेंजरस है।
ये कौन तय करेगा कि एक्सेस यूज़ यहाँ से स्टार्ट होता है?
आ, ये तो आपके इंटरेस्ट पे डिपेंड करता है, लेकिन वो जो आप जिस गेम की बात करी थी वो ब्लू व्हेल थी, वो तो वाकई वो बहुत डेंजरस गेम थी, उसके उस पर किसी ने एक्शन नहीं लिया क्योंकि वो थी इतनी डेंजरस। लेकिन ये जो अब TikTok के बजाय मैं PUBG की बात करूँ कि PUBG अगर बंदा खेल है ना, ज़्यादातर ये बॉयज़ खेलते हैं, तो वो बाकी गलत एक्टिविटीज़ में नहीं जाते।
लेकिन आप ये भी तो देखें कि पिछले कुछ अरसे में हमारे पास ऐसे भी आए हैं कि TikTok, सेल्फ़ी और इस किस्म की चीज़ों में बच्चों ने अपनी लाइफ़ को रिस्क किया है। कोई बच्चा ट्रेन के आगे खड़ा है और वो TikTok बना रहा है और वो टाइम पे नहीं हट सके और ट्रेन उनके ऊपर से गुजर गई है। कोई बहुत सारे जो हैं वो कहीं पानी में गिर गए हैं, कहीं पुलों से गिर गए हैं, जान से गए हैं लोग ऐसे टिकटॉक्स बनाते हुए। तो जब चीज़ें इतने रिस्की लेवल के ऊपर चली जाएँ तो आपको नहीं लगता कि इनको वाकई स्टॉप हो जाना चाहिए यहाँ पे?
हो जाना चाहिए, लेकिन मैं TikTok की बात नहीं करूँगी कि TikTok को बैन हो जाना चाहिए, जस्ट बिकॉज़ कि ये एक्सीडेंट है कि बंदा TikTok बनाते बनाते भाई वो गिर गया, वो ये हो गया, ये उसका एक्सीडेंट मतलब था। TikTok की गलती है, कहीं ना कहीं है गलती, लेकिन आप इसमें पॉजिटिविटी भी तो देखें। आप खाली ट्वेंटी परसेंट लोगों के बजाय लोगों के लिए आप एट्टी परसेंट लोगों के टैलेंट को बिल्कुल इग्नोर कर रहे हैं।
इसा आप बताइए, क्या जो बात इन्होंने कही twenty percent is it a small ratio जिनको हम कुर्बान कर सकते हैं एक ऐप के लिए?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आई थिंक कि <laughs> अगर हम बैन अगर ये कह रही हैं कि बैन नहीं होना चाहिए वो तो इनअप्रोप्रिएट या तो फिर आप कंटेंट को कर दें या फिर आप बच्चों को इतना आगे अवेयर करना ही ना दें कि वो आगे जाके और इस तरह की videos बनाएं और उसमें करें। तो मेरे ख्याल से ट्वेंटी रेशियो हम अगर एक दो बंदा भी हमारा डेथ हो जाए तो हमें इतना दुख होता है कि भाई डेथ हो गई है वो, तो ट्वेंटी परसेंट तो बहुत ज़्यादा रेशियो बन जाती है और इवन Pakistan के लिए तो मेरे ख्याल से तो ऐसा नुकसान नहीं।
ये जो अच्छा, आप चूँकि थोड़ी बहुत तो साइकोलॉजी भी पढ़ते होंगे और जी चीज़ों को देखते होंगे, क्या जुनून है, क्या सोच है जो हमारी youth को अपनी लाइफ को रिस्क में डालने पे मजबूर कर रही है? इधर वो किसी सेल्फी के लिए हो, TikTok के लिए हो, चाहे वो किसी Online games जो हमारे पास आई थी जिनके लिए लोगों ने अपनी जानें ले ली, तो क्या किसी ऐप के लिए जस्ट फॉर फन अपनी लाइफ को रिस्क करना, ये क्या साइकोलॉजी है?
अ, मेरे ख्याल से अ, Nothing is useful sorry nothing is useless but the usage make it so कि आप जो है वो बच्चे जो हैं वो आपस में मैंने अभी इसमें ये देख देखा है कि जो सारे स्टूडेंट्स हैं बच्चे हैं वो आपस में लगे होते हैं मतलब कनेक्शन कर लिए घरों में बेशक दूर दूर हैं लेकिन कनेक्शन करके games और फिर उनमें जो है कंपटीशन आ गया आपस में कि अच्छा मैंने यार ये वाला पार्ट कर लिया तुमने ये पार्ट नहीं किया। तो वो ज़ाहिर बात है उन्होंने उसके देख के करना है वो सारा। अच्छा मैंने सेल्फी यहाँ ली थी और ट्रेन के आगे ली थी लाइक तो उन्होंने कहा कि अच्छा मैं भी अब ये करूँगा मेरे दोस्त ने तो ये किया। तो ये चीज़ जो है ना ये कंपटीशन इस ऐप से बहुत ज़्यादा आ गया।
तो क्या आपको नहीं लगता कि पहले ये कंपटीशन कहीं हेल्दी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व था, स्टडीज़ में था या कहीं आपके फिज़िकल गेमिंग में था, जो अब यहाँ पे होके बच्चों को कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब कर रहा है?
जी बिल्कुल, पहले जिस तरह ये होता था कि अगर इसने मुझसे ज़्यादा फर्स्ट पोजीशन ले ली तो मैंने क्यों नहीं ली, मैंने भी लेनी है। उसने games में फुटबॉल में फर्स्ट आ गया तो मैंने भी फर्स्ट आना है, तो ये होता था। अब ये डिजिटलाइज digitalisation का ज़माना आ गया तो ये लोग जो हैं वो अब आप सारे आपस में बच्चे यही होता है कि हम डिजिटल यूज़ करें।
अच्छा, आप कौन से ऐप्स ज़्यादा यूज़ करती हैं, कितना टाइम अपना गुजारती हैं social media पे?
अगर मैं Facebook की बात करूँ जो मैं यूज़ करती हूँ तो Facebook पे मैंने जो है वो ज़्यादातर यही हुआ हो, मेरा होता है एनाटमी, डॉक्टर नजीब के लेक्चर्स <laughs> सारे ये सारे।
मतलब अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड चीज़ें, गुड।
जी।
अच्छा, मतलब वहाँ तो आप कहीं ना कहीं अपने ही सब्जेक्ट को स्ट्रेंथन करें।
जी जी।
फैमिली लाइफ के बारे में आपसे जानना चाहेंगे किंजा, पेरेंट्स के साथ, बहन भाइयों के साथ या आउटिंग में कितना टाइम स्पेंड करती हैं? क्या ये वही टाइम है जो पहले आप स्पेंड करती थी या कहीं ना कहीं आपके mobile यूजेज ने या आपकी इन मसरूफियात ने आपके फैमिली टाइम को कम किया है?
बहुत कम किया है, लेकिन अभी तक मेरा ये है कि मैं जहाँ भी जा रहे होते हैं ना अम्मी अब्बू, मैं ज़रूर साथ जाती हूँ। मतलब मैं अभी तक ना उनके साथ बहुत अटैच हूँ। मतलब
लेकिन ये ज़रूर होता है कि अगर आप गाड़ी में बैठी हैं तो रादर देन कि आप अपने फादर से बात करें, मदर से बात करें या बाहर की चीज़ों को देखें, you are using your mobile and you are busy in making TikTok. इस तरह क्या होता है आपकी लाइफ में?
एक्चुअली ये है कि मेरे अब्बू को mobile ज़्यादा यूज़ करना अच्छा नहीं लगता, तो मैं जब उनके साथ होती हूँ ना तो मेरा ज़्यादातर ये होता है कि मैं mobile को अवॉइड करूँ। और वाकई मैं mobile छोड़ के ना मेरे उन मेरे अब्बू की बातें बहुत इंटरेस्टिंग होती हैं, तो मैं उनको काफ़ी सुनती हूँ, मतलब मुझे काफ़ी अच्छा लगता है।
अगर वैसे चलें, आ, ये तो आपने बताया कि आप अपने फादर के साथ एक अच्छी बॉन्डिंग है तो आप उनके साथ, लेकिन आप जब किसी फंक्शन पे जाती हैं, शादी ब्याह, किसी गैदरिंग, फ्रेंड्स समथिंग, तो क्या वहाँ पे भी यही होता है कि आप अपने mobile पे रादर देन कि आप उस चीज़ को एंजॉय करें, आप अपने mobile पे थोड़ा ज़्यादा टाइम देती होंगी?
शादियों में मेरा तो ये होता है कि जब मैं फ़ोटोग्राफ़र को देख लेती हूँ फिर मैं कहती हूँ प्लीज़ सर एक पिक्चर बना दें। <laughs> उनसे मैं पिक्चर्स बनाती रहती हूँ। लेकिन हाँ, mobile ने बहुत कम कर दी है फैमिली टाइम।
mobile ने नहीं किया, हमारी एजुकेशन ने भी कर दिया है। लाइक अगर हम सुबह आठ बजे घर से निकल रहे हैं तो यूनिवर्सिटी के लिए तो पॉसिबल ही नहीं है कि आप दो बजे घर वापस आ जाएं। आप हमेशा आती हैं पाँच बजे, छः बजे, फिर थोड़ा रेस्ट करना, फिर उठना, फिर उनके पास जाना और फिर हाँ मोबाइल यूज़ करना।
That's good. Is the same question आपसे भी। फैमिली लाइफ आज के दौर में अगर आप देखें, क्योंकि ज़ाहिर है कि हमारी ए, जो एक है, हम लोगों ने तो वो दौर भी देखा कि जिसमें एक लैंडलाइन फ़ोन होता था, जब बल्कि वो भी कहीं कहीं हुआ करता होता था। आ, हमने अपना बचपन वो देखा। आ, फिर हमने वो एक मोबाइल देखा जिसमें सिर्फ कॉल्स या एसएमएस आ सकती हैं, पेजर का ज़माना भी देखा, और अब हम ये चीज़ों को देख रहे हैं। आप लोगों ने शायद फ़ोन को थोड़ा सा ज़्यादा करीब से, लेकिन एंड्रॉयड तो अभी अभी आपकी ज़िंदगियों में इंटर हुआ। बिफोर एंड्रॉयड, आफ्टर एंड्रॉयड क्या फ़र्क है?
To every problem and to every issue communication is the key. अगर कम्युनिकेशन ही नहीं आप कर रहे या कम होती जा रही तो आहिस्ता आहिस्ता जो आपकी uh, uh, कह सकते हैं जो आपके इश्यूज़ हैं वो ज़्यादा बढ़ते जाते हैं और ज़्यादा होते जाते हैं। मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, ये हमारी बात है फाइव इयर्स पहले की बात है कि मेरे ग्रैंडफादर जो हैं उनके साथ हमारा ये होता था कि हम ईद उनके साथ करते थे, तो उन्होंने एक स्पेशल फुटबॉल मैच रखा होता था और क्रिकेट मैच हम फैमिलीज़ के दरमियान होता था कि फ़ीमेल अलग और मेल्स अलग। हम लोगों का हर ईद पे जो था ना वो हमारा ये होता था कि हमने क्रिकेट खेलना है और फिर कौन जीतेगा वो हमें खाना खिलाएगा, लाइक दिस, इस तरह। तो मैं देख रही हूँ कि दो साल से वो बिल्कुल <laughs> नहीं हो रहा, सब मोबाइल में बिज़ी हैं।
नहीं हो पाता। ठीक, आपने कभी ऐसा मंज़र देखा है अपने घर में भी, अपने कॉलेज में भी कि बैठे हैं, फ्रेंड्स का ग्रुप बैठा है, फैमिली बैठी है, but they are not talking to each other, they are busy on their mobiles. तो कैसा है ये, और ये क्या ये एक इंकरेजिंग चीज़ है?
बिल्कुल भी नहीं। जिस तरह पेरेंट्स भी आपस में बैठे हैं, फैमिली बॉन्डिंग भी बैठी है बहुत कम हो चुकी है। फैमिली अगर बैठी है आपस में बात करिए, अगर कोई जो बच्चा है वो अपने पेरेंट्स से बात करना भी चाह रहा है तो वो मोबाइल में इतना बिजी होते हैं कभी कभार शाउट कर देते हैं ऐसे ही, और फिर बच्चा भी ऐसे ही आगे से रिस्पॉन्स करता है। तो बहुत ज़्यादा ये इफेक्ट हो रहा है।
आपके ख्याल में फैमिली बॉन्डिंग कितनी ज़रूरी है एक बच्चे की तरबियत के लिए, और एक बच्चे की तरबियत कितनी ज़्यादा ज़रूरी है मोबाइल फ़ोन यूज़ करने के लिए?
मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा आजकल के ज़माने तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको एग्जांपल देती हूँ अमेरिका की कि अमेरिका में एक प्रॉपर फैमिली टाइम है कि अगर आप ऑफिस में बिज़ी भी हो, अगर आप उन्हें कह दो कि मुझे फैमिली को टाइम देना है तो वो आपको कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग नहीं देते। वो कहते हैं आप ठीक है, आप अपनी फैमिली को जाकर टाइम दें। लेकिन हमारे Pakistan में कि आप फैमिली को टाइम नहीं ज़्यादा देते, आप बाकी चीज़ों को जो है वो बहुत ज़्यादा टाइम देते हैं। तो आई थिंक हमें भी बाहर का अगर अगर हम देखें तो इन कुछ हेल्दी चीज़ों को हमें जो है अडॉप्ट करना चाहिए कि हमारे ताकि बच्चों के आगे फ्यूचर का, क्योंकि हमने फ्यूचर सेव करना है तो फ्यूचर इससे बहुत ज़्यादा सेव होगा।
अच्छा किंज़ा, आप चूँकि ऐप को बहुत लाइक करती हैं, आप मोबाइल को बहुत लाइक करती हैं, आपने भी जैसे अभी कहा कि पॉजिटिव और नेगेटिव सारी चीज़ें होती हैं, कभी ऐसा सोचा कि आप इनको छोड़ दें या आ, इनकी कुछ नेगेटिव चीज़ें जो हैं जिन्होंने आपको हर्ट किया हो, डिसअपॉइंट किया हो?
अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन मैं कहती हूँ कि बच्चों को मोबाइल ज़्यादा नहीं देना चाहिए, ज़्यादा छोटी एज वालों को नहीं देना चाहिए, लेकिन उनको यूज़ आना चाहिए, उसका यूजेज क्या है, मतलब क्या है। As a IT student मैं तो यही कहूँगी कि अब आगे का दौर, बल्कि यही दौर हमारा सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर का है। इवन कि अब लिखना भी नहीं है, आप अपने असाइनमेंट देनी है वर्ड पे देना है, एलएमएस में आपकी वो असाइनमेंट जाएगी, जूम क्लासेस होंगी आपकी, तो बच्चों को पता होना चाहिए कि ना एक बच्चा जिसको आप मोबाइल से पूरी ज़िंदगी दूर रख रही हैं, अब वो जा रहा है, मतलब वो बाहर तो निकलेगा कभी ना कभी, अब वो जा रहा है और वो लोगों के हाथ में मोबाइल इस तरह देखेगा जिस तरह ये उसने पहली दफ़ा कोई चीज़ देखी, तो ये उसके लिए काफ़ी बुरा नहीं होगा?
सही। लेकिन आ, क्या आप समझती हैं कि TikTok हमारी ज़िंदगियों में अगर ना हो तो शायद हमारी ज़िंदगी नामुकम्मल है?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। <laughs> TikTok पहले तो जब थी नहीं तो इसका कुछ था ही नहीं, लेकिन अब जब TikTok आ गई है, TikTok एक प्लेटफॉर्म Pakistan पाकिस्तानों को पाकिस्तानियों को मिल गया है, स्पेशल एक प्लेटफॉर्म मिल गया है। अब इसको छोड़, मतलब उसमें उन लोगों के फॉलोअर ज़्यादा हो रहे हैं, TikTok पे फेमस होना इज़ नॉट दैट सिंपल. लेकिन अब वो उन्होंने इतनी वीडियोस बनाई, उनके पहले लाइक्स पहले हंड्रेड में थे, फिर उनके थाउजेंड में आए, अब उनके मिलियंस में जा रहे हैं। उन्होंने इतनी मेहनत की, अब वो फेमस हुए, उन्होंने फेम कमाया, उसके बाद फेम कमाने के बाद वो अर्न कर रहे हैं। अ, मैं आप तो नहीं जानती होंगी, लेकिन मैं अली हैदराबादी की बात कर लूँ, लाइक वो एक बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से है, लेकिन उसने फिर भी मतलब जस्ट अपनी वॉक से, क्योंकि TikTok पे तो बंदा दो ही तरीक़ों से फेमस होता है, या तो उसके पास टैलेंट हो या तो उसके पास लक हो। तो उसके पास थी लक और वो खाली अपनी वॉक से अब वो अर्न भी कर रहा है और इस TikTok की वजह से वो दुबई का टूर भी कर आया है।
इज़ा, आपको लगता है कि ये एक जो आ, हमारा रवैया है जिसके बारे में किंज़ा ने भी बात की है कि जी हम इससे अर्निंग कर रहे हैं और वो अगर आप medical student हैं, पढ़ रही हैं, टू बी अ डॉक्टर, एक स्टेबल प्रोफेशन में जाना है, एक अच्छी आपने, आपको लगता नहीं है कि हमारी youth ये जो इजी मनी अभी ये तो वक्ती चीज़ है ना, इजी मनी आ रही है, इसकी वजह से वो डी ट्रैक हो जाएंगे और हमारी आने वाली नस्ल शायद सिर्फ टिकटॉकर्स की रह जाएगी और हमें शायद डॉक्टर्स, इंजीनियर्स या बाकी तमाम स्किल्ड लेबर जो है वो शायद इंपोर्ट करनी पड़ेगी।
जी बिल्कुल ऐसा तो होगा। मेरे ख्याल से आप लोगों को अगर TikTok बहुत पसंद है, आप मतलब कि आदत जिसकी लग जाती है वो बहुत मुश्किल होता है आपको हटाना, तो आप एक घंटा यूज़ करो। लेकिन आई मैंने एक दफ़ा यूज़ करके देखा था, स्क्रॉल करते जाओ तो मतलब थ्री टू फोर आवर्स ऐसे ही लग जाते हैं, मतलब बिल्कुल वेस्टेज ऑफ टाइम है। आ, ये सारे जो टिकटॉकर्स हैं ये सारे सिर्फ फ्यूचर का नहीं सोच रहे, अभी वो सोच रहे हैं कि बस अभी हम अर्न कर रहे हैं किसी तरह बस कर लें। तो फ्यूचर जो है वो ऑब्वियसली टिकटॉकर्स का तो नहीं है, क्योंकि आपने आगे अपनी फ्यूचर बनाना होता है, सेव करना होता है कि आपने फैमिली कैसे करना, आगे फैमिलीज़ होती हैं, फिर पेरेंट्स को आपने गाइड कैसे करना, सब कुछ। तो आई थिंक इस इशू पे थोड़ा सा <laughs>
सोचने की ज़रूरत है। आ, बात सोचने की है कि आ, दो इंतहा पसंद रवैये जो हैं वो हमारे पास हैं। एक अगर इसको बिल्कुल गैर अखलाकी कह रहा है, इसको हमारी रवायात से मुतसादम कह रहा है, लेकिन दूसरी तरफ एक youth का एक बहुत बड़ा अंसर ऐसा भी है जो कि इनकी बहुत हिमायत भी कर रहा है, जिनकी ज़िंदगियों में अब शायद TikTok या PUBG या इस तरह की ऑनलाइन गेमिंग्स के बगैर शायद उनको लगता है कि हम लोग शायद तरक्की नहीं कर सकेंगे। कहीं ना कहीं शायद एक अलमिया ये भी है कि हम लोगों ने अपने बच्चों को, बहुत छोटे बच्चों को सिर्फ इसलिए mobile पकड़ा दिए हैं कि हम उन्हें मॉडर्न शो कर सकें, हम उन्हें एजुकेटेड शो कर सकें, या हम अपना आ, कहीं ना कहीं स्टेटस उसके ज़रिए दिखा सकें। कितना मुस्बत ये रवैया है, क्या असरात डाल रहा है, ये सोचने की बात है। ये लम्हा फ़िक्रिया है हमारे वालिदैन के लिए भी। youth यकीनन जोशीली एक आ, हमारी उम्र होती है जिसमें शायद हम उस तरीके से संजीदगी से चीज़ों को नहीं सोच सकते, लेकिन मुआशरे की ओवरऑल ज़िम्मेदारी ज़रूर बनती है और ये ज़िम्मेदारी बहुत अहमियत की हामिल है क्योंकि इस पे हमारी नस्लों का इन्हिसार है, इस पे हमारे आने वाले कल का इन्हिसार है। क्या हमने अपने डॉक्टर्स, अपने इंजीनियर्स की कीमत पर टिकटॉकर्स पैदा करने हैं या हम लोगों ने इनको एक कहीं ना कहीं बैलेंस करके एंटरटेनमेंट और अपनी बाकी तमाम तर चीज़ों को साथ लेकर चलना है? ये एक सवाल है और ये हमारे लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है जिस पे हमें फौरी तवज्जो देने की ज़रूरत है। और ये तवज्जो किसी एक सेगमेंट ऑफ society की नहीं है, इसमें Media का रोल भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, इसमें हमारे कलमकारों का रोल भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, इसमें हमारे वालिदैन का रोल भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, हमारे असातिज़ा का रोल भी उतना ही इंपॉर्टेंट है और पूरी सिविल society का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। सोचने की बात है, इसलिए सोचिएगा ज़रूर। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में किसी और मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Pakistan जिंदाबाद।